नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube channel News Launcher पर। मैं हूं Ashok Wankhede और लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम डायरेक्ट हिट। आज फिर तानाशाही सरकार ने हिट किया है और हिट एक रेलवे के अधिकारी हुए। उस अधिकारी का दोष इतना है कि देश पे लागू कानून को उन्होंने माना। उन्होंने तानाशाही प्रवृत्ति से मैं नहीं करूंगा, जा नहीं बताऊंगा, ये रवैया नहीं अपनाया। राइट टू इंफॉर्मेशन हमारे यहाँ एक कानून है जो सरकार को बाध्य करता है कि सरकार आम जनता के सवालों का जवाब दे, उन्हें बताए क्या सही है क्या गलत है। यदि कोई राष्ट्रीय सुरक्षा से मामला जुड़ा हो तो फिर वो सरकार मना कर सकती है, लेकिन उसमें अपील होती है, ऊपर तक मामला जाता है। और कई बार देखा हमने कोर्ट से ऑर्डर हुए हैं कि सरकार को ये जानकारी दे, लेकिन वर्तमान में जो तानाशाही रवैया है कि कोई सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को भी एक कानून ला के बदल दिए जाते हैं, तो फिर किसी अधिकारी ने राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत किसी आरटीआई एक्टिविस्ट ने मांगी हुई जानकारी दी और उससे यदि सरकार की किरकिरी हुई तो फिर उसको भी तुरंत हटाया जाता है 24 घंटे के अंदर। बात रेलवे की है। मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी सीपीआरओ ShivrajManaspure का तबादला 29 दिसंबर को तात्काल आदेश से हुआ। इतना कहा गया कि आदेश ऊपर से आया है। वो उस पोस्ट पे 7 महीने ही ज्वाइन किए हुए थे। 7 महीने के अंदर उनका तबादला हुआ, क्योंकि उनकी सबसे बड़ी गलती ये थी कि अमरावती महाराष्ट्र के एक जिले है, जिला है विदर्भ का अमरावती, वहां के आरटीआई एक्टिविस्ट है अजय बोस, उन्होंने मध्य रेलवे को एक जानकारी मांगी कि ये जो selfie point बनाए जा रहे हैं रेलवे के स्टेशन पर, इस selfie point की पैसा कितना लग रहा है, क्या खर्चा हो रहा है और कहां कहां लग रहे हैं। तो जानकारी टैक्स पेयर से पैसे के खर्चे की थी, देना है सरकार को, और इसमें राष्ट्रीय सुरक्षा से क्या लेना देना। रेलवे स्टेशन पे आपने selfie point बनाए, जिसमें एक आदेश आया था रेलवे बोर्ड का कि हर रेलवे स्टेशन पे selfie point अस्थायी रूप से बनाया जाए, जिसमें उज्ज्वला योजना और बाकी सारी जो बड़ी-बड़ी योजनाएं हैं उसका उल्लेखित किया हो और प्रधानमंत्री का बड़ा कटआउट लगा हो, ताकि जो पैसेंजर आते जाते हैं उसके साथ सेल्फी ले। ये एक प्रधानमंत्री की तस्वीर घर घर पहुंचाने का प्लान था। उज्ज्वला यदि लोगों को मिलता है तो लाभार्थी को पता है कि उसको उज्ज्वला मिल रहा है, उसको क्या बता रहे हो आप क्या हमने आपको उज्ज्वला दिया? अरे उसके घर में पहुंचा, वो गैस का उपयोग कर रहा है, उसको फायदा हो रहा होगा तो उपयोग लेता होगा, यदि उसको चार साढ़े चार सौ रुपए का सिलेंडर भी महंगा पड़ता होगा तो नहीं करेगा। विभिन्न योजनाओं के लाभकारियों को आप बताते हो कि हमने आपको लाभ दिया, यह बताने की जरूरत नहीं क्योंकि उनको लाभ मिला है तो वो वैसे भी खुश होंगे। लेकिन यहाँ महत्वपूर्ण योजनाओं से ज्यादा प्रधानमंत्री का कटआउट था। ये कई मंत्रालय में, डिफेंस मंत्रालय में भी हो गया है कि आपको योजनाओं का और जी ट्वेंटी से लेके चंद्रयान तक सब बताना है। इसके लिए पैसा कितना खर्चा हो रहा है। तो उस अधिकारी ने आरटीआई की जानकारी के तहत जो जानकारी मांगी गई थी, तो उस बेचारे ने उसमें, मैं बेचारा इसलिए कहता हूं कि बेचारा भोग रहा है अभी, उसने वो जानकारी दी और जानकारी के तहत उसने बताया कि कुछ सेल्फी पॉइंट एक लाख पच्चीस हजार रुपए खर्चा होकर बनाए गए हैं, कुछ सवा छह लाख रुपए की किसका कॉस्टिंग आया है और रेलवे स्टेशन की लिस्ट दी। जैसे ये बात मार्केट में आ गई, हड़कंप मच गया। विपक्ष ने पूछना शुरू कर दिया कि टैक्स पेयर्स के खर्चे से ये बेवजह खर्चा क्यों? टैक्स पेयर्स का हार्ड अर्न मनी है। रेलवे स्टेशन में पीने के पानी की व्यवस्था करी है। रेलवे स्टेशन पे एक फोटोग्राफ हमने दिखाया था अभी इसी कार्यक्रम, ऐसे ही News Launcher के एक प्रोग्राम में, या सेल्फी पॉइंट के वहां लोग नीचे जमीन पर सोए हुए हैं, इस ठंड में सुकड़ सुकड़ के एक दूसरे के में घुस के सोए हैं, उनकी व्यवस्था करिए। सवा छह लाख रुपए में बहुत सारी चीजें हो सकती है। प्रधानमंत्री का कटआउट लगा के फोटो खिंचवाना, इसमें क्या उपलब्धि होगी? और वैसे भी प्रधानमंत्री मन की बात हो, जन की ब-, ब-, देश की बात हो, विदेश की बात हो, जहां पे भी जाते हैं, विदेश में भी जाते हैं तो उज्ज्वला योजना बताते हैं, मन की बात भी हो तो उज्ज्वला योजना बताते हैं। सारे मंत्री वो गाय का निबंध पाठ करके बैठे हैं, आप कोई भी सवाल उनको पूछो, घूम फिर के उज्ज्वला योजना और लाभार्थी कितने हैं और पाँच अस्सी अस्सी इक्यासी करोड़ लोगों को फ्री का अनाज दे रहे हैं। ये, ये लगातार तोता जैसा रटा होता है, वैसे सारे मंत्री रट रहे हैं, सारे आपके अधिकारी रट रहे हैं, सारे सांसद रट रहे हैं, सारे स्पोक्स पर्सन जोर जोर से चिल्ला रहे हैं, गोदी मीडिया पेट फाड़ फाड़ के चिल्ला रहा है। लोग उब चुके हैं आपकी लाभार्थियों की लिस्ट देख के और लाभार्थियों की योजनाएं देख के।
क्योंकि जैसा ही विपक्ष ने हमलावर हुआ कि सवा लाख, सवा छह लाख और इतने सैकड़ों की तादाद में इतने करोड़ रुपए लगे, तो ये क्यों पैसा वेस्ट किया, किसको पूछ के किया, क्यों करा, क्या मिला इससे देश को? ये हमलावर होते से ही तानाशाही रवैये वाले नेताओं को ये नागवार गुजरा। सबसे पहले कांच उसी पे गिरी, ShivrajManaspure पे। हालांकि उनके जो डेप्यूटी है अभय मिश्रा, उन्हें ये जानकारी दी थी, लेकिन फिर रेलवे के 19 जोन है, 19 जोन में मध्य रेलवे एक जोन है, लेकिन जो जानकारी दी गई थी वो मध्य रेलवे की थी, पश्चिम रेलवे की थी, दक्षिण रेलवे की थी, उत्तर रेलवे की थी, उत्तर पूर्व रे-, उत्तर दक्षिण रेलवे की थी। अब इतना बड़ा इंफॉर्मेशन डाटा बाहर आया और लोगों को समझ में आ गया, क्योंकि अक्सर हम कहते हैं कि सरकार कोई योजना करती है तो बड़े-बड़े विज्ञापन छपते हैं, तो आप भूल जाइए कि विज्ञापन फ्री में छपते होंगे, सारे अखबार दबा के पैसा लेते हैं सरकार से विज्ञापन छापने का। टीवी पे जो आप विज्ञापन देखते हो सरकार का, वो भी तो आप समझ जाइए ग्यारह ग्यारह हजार करोड़ के विज्ञापन के खर्चे हैं सरकारों के। ये अपनी पब्लिसिटी करने के करते हैं, ये अपनी वाही वाही लुटवाने के लिए ये खर्चे करते हैं। ये खर्चे किसी के भी अपनी जमीन जायदाद के बेचने से नहीं आते, ये हमारे तुम्हारे जो अंडसंड टैक्स हम दे रहे हैं, जिस टैक्स का कोई लिमिट नहीं है, उस टैक्स से ये खर्चे होते हैं। तो सरकार को लगा कि उन्हें वो अधिकारी चाहिए था कि वो बोलता आरटीआई एक्टिविस्ट को कि ये देश की जा-, ये जानकारी हम देश हित में नहीं दे सकते। अभी छुपाने से देश हित किस बात क्या होगा, ये हमने तय कर लिया। ये देश की आंतरिक सुरक्षा का मामला है, इसलिए नहीं दे सकते। ये बहुत ही गोपनीय है, इसलिए नहीं दे सकते। अरे जिससे ये बनवाया है उसको पेमेंट भी तो गया होगा, गोपनीय किस बात का? अब वो जो अधिकारी था बीच को बेचारे, उसने शिवराज जी ने सोचा कि देश में कानून है, राइट टू इंफॉर्मेशन, उन्हें इंफॉर्मेशन मांगी है, उसका अधिकार है जानने का, और उस संविधान जो बाबा साहेब आंबेडकर की अध्यक्षता में इस देश को समर्पित हुआ, उस संविधान को सामने रखते हुए इस महामहिम नेता ने दे दिया उनको कि चलो ले लो भाई। लेकिन इसका रिपब्लिकेशन क्या हुआ? वो ये भूल गया कि वो रेलवे का नौकर नहीं है, वो उस सिस्टम में काम करता है जो सिस्टम पूर्ण रूप से तानाशाही रवैया अपना चुकी है। उन्हें लोकसभा में विपक्ष नहीं चाहिए, सवाल पूछने वाला मीडिया नहीं चाहिए।
धर्म की अफीम के नशे में मदमस्त मतदाता चाहिए, लाभार्थियों के नाम पे फेंके गए टुकड़ों को लेके अपनी उपजीविका जीने वाला मतदाता चाहिए। उन्हें आरटीआई एक्टिविस्ट नहीं चाहिए, उन्हें वो अधिकारी चाहिए जो आरटीआई एक्टिविस्ट का एप्लीकेशन फाड़ के फेंक दे और बदतमीजी करके बोले कि नहीं देता, जा तुझे जो करना है। वो ये भूल गए थे कि नौकरी किसकी कर रहे हैं, वो किस सिस्टम में है। वो वही पुराने सिस्टम को याद कर रहे हैं कि जहां संवैधानिक चीजें भी होगी, संविधान का भी मान होगा, विपक्ष की भी इज्जत होगी, आरटीआई एक्टिविस्ट के भी सवाल के जवाब देने होंगे, नहीं तो एक गुनाह कहलाएगा। आज के डेट में सिस्टम के लिए किरकिरी खड़ी करना ये गुनाह हो गया है। आज के लिए सिस्टम को बचाना, उनके कुकर्मों पे पर्दा, ये सत्कर्म हो गया है, ये कानून है, ये कानूनी हो गया है। इसलिए आरटीआई एक्टिविस्ट ने सवाल पूछा, बोस ने, उसको मिली जानकारी से सरकार हिट हुई, क्योंकि बेवजह कितना खर्चा करती है सरकार, ये जनता के सामने आया। और जब सरकार हिट हुई तो सरकार ने वो गुस्सा ShivrajManaspure पे उतारा और मानसपुरे हिट हुए। अभी उन्हें पता नहीं कि उनकी पोस्टिंग कहाँ होगी। आने वाले समय में उनको इनको, इनको इंक्वायरी होके उनको किसी चीज में इन्वाइट करके उन्हें जेल में भी डाला जाए तो आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि उसने आरटीआई और राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट की इज्जत की, जिससे सरकार की बेइज्जती हुई। आज इतना ही, कल फिर आता हूं किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा यूट्यूब चैनल News Launcher।